हलो फ्रेंड्स वेलकम टू बीटो इस्टेडीज बड़ेगा इंडिया तो बड़ेगा इंडिया फ्रेंड्स मैं हूँ सर्फ्राज आज रिजनिंग के नई बुष्टर के साथ में उसी सीरीज को अपना आगे बढ़ाते हैं उसके लिए अपने पास में रिजनिंग बुष्टर 04 लेका आया हूँ अगेन वही 25 कुशन का कॉम्बिनेशन जो एससे में पूछे यह गए कुशन है देखिए फर्स नंबर कुशन जो आपके पास में दे रहा हूँ सीरीज का कुशन है और यहाँ पर आपके पास में मिसिंग नंबर आपको बताना है जो यह series जो है, series कैसे चल रही है, अगर देख रहा हूँ, 6, 11, 21, 26, 36, question mark दे रखा है, और यहाँ पर दे रखा 51 देखो फ्रेंट, अगर इस series को थोड़ा सा आपन देखते हैं, तो यह अपने पादमें इसमें जो growth है, slow growth है इसका मतलब यह अपने पादमें difference की series होगी, difference कैसे 6 से 11 करना है, तो प्लस के 5, 11 से 21, प्लस के 10, 21 से 26, प्लस 5, 26 से 36, प्लस के 10, तो यहाँ पर जो combination चल रहा है, प्लस 5, प्लस 10, प्लस 5, प्लस 10, तो आगे भी क्या होगा, प्लस के 5 आएंगे, 36, प्लस 5 करेंगे, कितना आएगा, 41, जैसे 41 आगया, तो इसमें प्लस के 10 करोगे, तो क्या मिल रहा है, 51 मिल रहा है, तो इसका मतलब इस series में क्या आना चाहिए, 41 आना चाहिए, 41 के लिए कौन सा option से, A option से, आगे देखें next question, latest series आ गई, अब latest series में यह G, F, G, H, G, H, I, J, K, मतलब 5 लेटर का combination लेखना है, लेकिन अगर starting वाला लेटर बता चल जाए, तो अपने बाद में आगे वाले लेटर को लिख सकते हो, अब starting वाले लेटर कर देखू, relation के से, अगर इसका first लेटर, A का अगर मैं इस first relation देखता हूँ, D का G से S value 1 है, D का 4 है, G का 7 है, और J का कितना है, 10, तो प्लस के 3 होर है, 1 प्लस 3, 4, 4 प्लस 3, 7, 7 प्लस 3, 10, तो आगे जो starting होगी, 10 प्लस 3 की होगी, 10 प्लस 3, 13 और 13 पे कौन सा लेटर आता है, M, इसका मतलब जो भी series की starting होगी, किसे होगी, M से होगी, अब M से के ओल, A की option से कौन अगला question, अगला question analogy का question आगया, यह number analogy है, 83 का relation 25 से है, तो 29 का relation किसे होगा, देखो friend, अगर यहाँ पर दे रखाए 83, इसका relation 25 से दे रखाए, तो वही relation 29 का find out करना है, अब देखो यहाँ पर अपने बाद में देख रहे हो, तो 8 और 3, इन दोनों का difference 5, और 5 का square करोगे, कितन आएगा 25, इसी तरीके से इन दोनों का difference 2 और 9 का difference कितना 7, और 7 का square करोगे, answer कितना आएगा 49, कहीं option में दिखाए दे रहे हैं, हाँ यह option में है, तो यहाँ पर analogy square की कदर के difference होने के बाद में square है, अगला question जो दे रखाए, उसमें जो analogy है, यह letter analogy है, और यहाँ पर दे रखा 1, F का होता 6, और I का कितना होता 9, तो 169 जो है, वो किसका अपने बाद में square root करोगे, तो M की place value कितना रहे हैं, इसी basis पर यहाँ पर दे रखा है, A, D, D, A का कितना 1, D का 4, 4, इसका मतलब 144 का square root करोगे, तो 12 मिलता है, और 12 पर कौन सा letter रहता है, L, तो यहाँ पर क्या आगे L, आगे आपके पास में direct है, A, B, A, A, B, A, अगर इनकी place value लिखता हूँ तो 1, 2, 1, 121, और 121 का square root करूँगा, तो कितना आएगा, 11, और 11 पर कौन सा letter रहता है, K आता है, तो इसका मतलब K कहीं option में है, A option में है, K, तो answer क्या जाएगा, K अगला question, word analogy का आगया निरक्षर्त, illiteracy, illiteracy किसकी वज़े से होती है, Lake of education, education की कमी से अपने बाद में illiteracy आती है, तो यहाँ पर जो सुका है, जो drought है, सुका किस condition से आता है, जब वारिस नहीं होती, इसका मतलब वारिस की कमी से क्या आएगा, अपने बाद सुका आएगा, next question, तो प्रें next question लेते है, six number, six number में यहाँ पर odd one out का है, और number की grouping कर रखी है, और अपने को यह देखना है, कि number की grouping में क्या relation है, जो relation अपने बाद में है, ऐसा देखना है, इसा relation दूसरे किसी number में क्यो नहीं है, वो देखते हैं अपने बाद में, जैसे यहाँ पर 14, first वाल multiply plus one है, 14 से 43 देख रहा हूं, तो यह भी 2 से multiply plus one हो रहा है, इसी तरीके से यहाँ पर अगर देखूंगा, तो यह अपने बाद में, 2 से multiply plus one और 15 से 46 लेना है, तो 3 से multiply plus one, दोनों में same ही चल रहा है, तो यह और भी एकी group में आ गए, अगर यहाँ पर देखूंगा, 18 से 37 तो 2 से multiply plus one, लेकिन ही आपर friend, 3 से multiply minus के 2 हो रहे हैं, अभी तक तीनों options में सबसे अलग होन हो गया, अपने बाद C options, ऐसा D में भी देखता हूं, 2 से multiply plus one, आगर यह रहा है, 3 से multiply plus one, तो A में, B में और D में same grouping चल रही है, तो सबसे अलग होन सा हो गया, C options हो गया, तो answer का जाएग C options, अगला question friend, यह लेटर classification है, अगर लेटर classification को आप देख रहे हो, तो कोई भी एक लेटर है हो, उसका repetition अपने बाद में 3 बार हुआ है, 3 बार M है, 3 बार Q है, 3 बार T है, हर option में इसी तरीके से दे रहा है, अपनको सबसे अलग याप पर छाटना है, और अलग grouping के बनाने के लिए अगर थोड़ सा इनमें नंबर की, जो भी लेटर आपके बाद दे रहेंगे, place value पर देखता हूँ, क्या relation है, तो मुझे बताए, M की place value 13 होती है, क्योंकि 17 होती है, और T का कितना है, 20, K का 11 है, O का 15 है, S का कितना है, 19, C का 3, G का 7, K का 11, B का 2, F का 6, G का 10, देखो इस 6, 6, 6, 4 कितना, 10, 3, 4, 7, 7, 4, कितना, 11 है, तो A, B, और D में सब में क्या चल रहा है, प्लस 4, प्लस 4 का चल रहा है, लेकिन A option में देख रहा हूँ, तो first वाले option में दो प्लस के 4 है, लेकिन 17 से 20 है, ये प्लस के 3 चल रहे हैं, तो प्लस 4 और प्लस 3 का combination, तो सब से अलग होन ह हो गया, A option, तो आंसर किया जाएगा, अगला किशन देखते हैं, word classification का आ गया, देखो friend, यहाँ पर जो word classification दे रहा है, जो अलग-अलग word दे रहा है, ये disease से related है, titnes हो गया, pneumonia हो गया, TB हो गया, छे रो गया, और एक आपने बाद यक्रश हो दे रहा है, इसका मतद़ हिपिट है, hepatitis, तो friend, यहाँ पर जितने भी word देख रहे हैं, देखो, titnes हो गया, TB हो गया, और ये अपने बाद pneumonia हो गया, ये तीनों के तीनों डिजी करकर बात करता हूँ, तो ये bacterial disease है, bacteria के दोरा होती है, लेकिन hepatitis जो है, वो viral disease है, तो viral disease होने के वज़े से सबसे अलग हो गया, तो पांसर क्या जाएगा, D option, अगला question है, logical sequence of words, जो words का combination दे रहा है, इनका sequence किस तरीके से, तो friend, यहाँ पर दे रहा है, जैसे स्वन जेनती, golden jubilee, रजत जेनती, silver jubilee, words gaunt, anniversary दे रहा है, हीरक जेनती का मतलब diamond jubilee, और सताबदी समारों के आउगया century, अगर इनका मैं tenure देखत तो golden jubilee जो है, वो 50 साल में मनाई जाती है, silver jubilee जो है, वो 25 साल में, anniversary है, वो प्रतेक साल में, हीरक जेनती जो है, जो diamond jubilee हो 60 यर में, और सताबदी जो century हो किसमें, 100 में, तो time के according इसको अगर मैं arrange करता हूँ, तो सबसे पहले anniversary आएगी, third number, उसके बादे silver jubilee आएगी, second number golden jubilee आएगी, first number, diamond jubilee आएगी, fourth number, उसके बाद में century आएगा, 5 number, तो ऐसा कौन सा options है, जिसमें 3, 2, 1, 4, 5 का combination, B options, अगला किशन देखें, ये एक तरीके से comparison का आगया, पल मिनार इसका ही मिनार से उच्ची है, लेकिन unity मिनार से छोटी है, इन तीनों का comparison कर रहा है, तो ती किसे उच्ची है, इसका ही से, तो यहाँ पर कोन आएगा, इसका ही, लेकिन किसे छोटी है, unity से छोटी है, तो यहाँ पर कोन आएगा, unity, तीनों का comparison हो गया, आगे दे रहा है, unity मिनार और cyber मिनार की उच्चाईय समान है, तो unity equal to cyber, पल मिनार, इंडस मिनार से छोटी है, अब इंडस का combination द्यान रखेगा यहाँ पर भी इंडस आ सकती और यहाँ पर भी इंडस आ सकती यह दोनों position इंडस के लिए लेकिन question में बुलागे इन इमार्टों में से दूसरी सबसे चोटी मिनार कौन सी है फर्स नमबर पे कौन है इसका ही है छोटी तो second number पे कौन ने पल है तो answer के आएगा पल मिनार अगर इसी question में पूछा जाता कि सबसे उची मिनार कौन सी है अब उची मिनार का answer नहीं आ सकता था वो इंडस भी हो सकती थी और unity और cyber में से भी हो सकती थी तो ऐसा अपने पास में उसका answer के जाता cannot be determined अगला question जो दे रहा है वो missing number का है तो friend यहाँ पर जो आपके पास में number दे रहे है उसमें देखिए जो outer number है outer number से relation 54 का है इसमें outer number से 51 का relation है जो relation इसमें है वो का होई आपको इसमें find out करना है अगर number को अच्छे से आप गो देख पा रहे हों तो यहाँ पर किस तरीके से 6 प्लस 7 42 प्लस 8 प्लस 4 मतलब इन वाले number में multiplication है इन दोनों का addition करके 8 की आगे तो यहाँ पर कितना आगे है 42 प्लस 12 54 दिखाई दे रहे आगे दे रहे हैं आपने इसी तरीके से देखते हैं यहाँ पर 8 इन टू 4 32 प्लस 12 प्लस 7 तो 32 प्लस 19 यहाँ पर भी कितना रहे है 51 तो इसी को इसमें apply करते हैं तो यहाँ पर अपने पास में number कौन सा 9 इन टू 5 प्लस 14 प्लस 9 9 इन टू 5 कितना हो गया 40 9 इन टू 5 45 हो गया और यहाँ प्लस के 23 तो 23 एड करोगे तो कितना आज़र आएगा 68 68 का यह option में है बी option तो फ्रेंड दियान रखिए का ऐसा question मैंने soul करके आपको बताए सबसे पहले आप क्या करोगे जब किशन भी यहाँ पर आपके slide में है तो उसको कुछ देर के लिए आप पोच कर लिजी फिर पोच करने के बाद इस किशन को अपने according soul करने की कोसिस करें एक बार देखें अपने बाद इसका क्या अंसर आना चाहिए आपके according अगर नहीं समझ में आए तो मेरा solution देखने की कोसिस करें आप अगला किशन है coding decoding का है ladder का code दे रहा है 20, 13, 9, 12, 13, 26 तो light का code पुछा के है देखेंगे अपने बाद में यहाँ पर ladder ladder का code दे रहा है यहाँ पर कितना है 20, 13, 9, 12 12, 13, 26 देखता हूँ अपने बाद में नमबर में का relation आदा है अगर L की place वे लिए 12 है E का 5 है E का 1 है D का 4 E का 5 और R का कितना है 18 अगर नमबर पर में देख पा रहा हूँ तो यहाँ पर सब में प्लस के 8 हो रहे 12 से 20 प्लस के 8 5 से प्लस 1 करेंगे प्लस 8 करेंगे 13 1 प्लस 8 करेंगे 9 4 प्लस 8 करेंगे 12 5 प्लस 8 करेंगे 13 और 18 प्लस 8 करेंगे कितना 26 जितना भी आपके पास में यहाँ पर coding कर रखी है जो भी लेटर की place value उसम्में का कर रखा प्लस 8 कर रखा है तो यहाँ पर light का अपने पास में code करना है तो इसी तरीके से L की place वेली कितना 12 I का 9 G का 7 H का 8 T का 20 तो इसने प्लस के 8 करोगे 12 प्लस 8 करोगे 20 9 प्लस 8 करोगे 17 7 प्लस 8 करोगे 15 8 प्लस 8 करोगे 16 20 प्लस 8 करोगे 28 तो यहाँ पर इसा अपने पास में coding इस तरह में क्या कर रखा प्लस के 8 तो 20, 17, 15, 16, 28 कौन सा options है B options अगला question friend यह alphabet का आगया निम लिखीद विकल्पों में से वे सब्दों चुनिए जो सब्द के अक्सरों का परियोग करके नहीं बनाया जा सकता cannot be formed फर्ष्ट वाला आपके पास में उप्टे को word कौन सा दे रहा है, inconvenience दे रहा है इसके letters का यूज करते हैं कौन सा नहीं बनाया जा सकता अगर मैं A option को देख रहा हूं तो friend यहाँ पे A option में S आ रहा है और मुझे बताओ इन में से कहीं S है क्या नहीं है, तो कौन सा नहीं बनाया जा सकता A option दे हो चुक है बाके का conceive हो, चाए convince हो, चाए convince हो सारे के सारे letter है तो कौन सा नहीं बनाया जा सकता यह पूछा गया, तो answer के आएगा A option अगला question दे रहा है सुकेत के तीन पुत्रिया है और परतेग पुत्री का एक भाई है तो परिवार में कुल कितने पुरूस रहे तीक ही बेस्किशन है केसे अपने पास मैं देखो सुकेत सुकेत के तीन पुत्रिया हो गई 1, 2 and 3 और परतेग पुत्री का एक भाई है मुझे बताओ इस पुत्री का भाई है परते एक पुत्री का भाई होगा तो सब का ये की भाई होगा ना इसके लिए भी एक भाई है इसके लिए भी एक भाई है इसके लिए भी कहा है एक भाई है तो कुछन है वो लगया परिवार में कुल कितने पुरूस रहे अगर सुकेत को भी अगर मैं पुरूस मानता हूँ नेम के अकोडिंग तो इस परिवार में कितने पुरूस हो गए दो हो गए, दो के लिए कौन सा ओप्सन से बी ओ अगला कुछन देरेका डायरेक्शन का गने साइकल से दक्षण पच्षिं दिसा की और 8 मेटर की दूरी तेक करता है फिर पूर की और मुड़कर के 20 मेटर की दूरी तेक करता है देखो इसको अपने बादрем करते हैं सबसे पहले दक्षण पच्षिं यहां से अगर start हुआ है तो दक्षिन पच्छिम यही है और कितना चल रहा है? 28 मिटर उसके बादने फिर पूर की ओर 20 मिटर और यहां से पूर ऐसा है और कितना चल गया? 20 मिटर वहां से उत्तर पूर की ओर 8 मिटर जाके उत्तरपूर, यही होगा उत्तरपूर 8 मिटर है तो इसके equivalent पच्छिम की ओर 6 मिटर जाता है इसका मदला यह वाली डिस्टेंस यहां से लेकर यहां तक कितना हो गया? 6 मिटर पच्छिम में वहां से उत्तरपूर की ओर 2 मिटर जाता है देखो उत्तरपूर यह यहां से कितना हो गया? 2 मिटर फिर पच्छिम की ओर 4 मिटर चलता है यहां से पच्छिम है यह कितना हो गया? 4 मिटर फिर दक्छिन पच्छिम में 2 मिटर तो यहां से 2 मिटर इसके equivalent है यह 2 मिटर यहां पर आचुका है इसका मतलब यह initial point था और यह कौन सा point है final point तो किश्च ने बुला गया अप्तारमगी इस्तान से कितनी दूर है यह distance आपको find out करनी है मुझे पता यह distance 20 है तो यह भी कितना होगा 20 होगा और 20 में से यह कितना होगा 6 और यह distance इसके equivalent है तो यह भी कितना होगा 4 तो 6 plus 4 कितना होगा 10 होगा remaining 20 में से यह कितना बचेगा 10 ही बचेगा तो 10 मेटर कौन सा option से बी होगा अगला question statement conclusion का आगया सभी दास्तनिक पुरूस होते हैं देखिए अगर मैं इसको बनाना है सारे के सारे दास्तनिक यह क्या है पुरूस है सुक्राद दास्तनिक है इसका मतलब जो भी सुक्राद होगा वो क्या होगा दास्तनिक होगा यह तो ही बनेगा first वाला देखिए सुक्राद पुरूस था देखो सुक्राद पुरूस के अंदर आ रहा है first वाला conclusion correct महिलाई दास्तनिक नहीं होती है अगर दास्तनिक महिलाई होगी तो महिलाई और पुरूस में कुछ portion common हो जाएगा और महिलाई अभी पुरूस हो सकती है नहीं हो सकती तो answer अपने बादे second वाला wrong हो जाएगा first matrix का question आ गया देखते हैं इसका address देखते हैं कि Q को 1 0 कैसे लिखा गया है 1 और 0 मतलब वह का वही row और column एक 3,4 3 और 4 यहाँ पर भी कोना रहा है Q आ रहा है row column का combination B का address दे रहा है 8,6 8 यहाँ से 6 यहाँ पर B आ रहा है 7,9 तो यहाँ से 7 यहाँ से 9 तो यहाँ पर भी कोना रहा है तो question ने बोलागे star के लिए मैंने आपको friend बता रहा है यह वाला question हर exam में पूछा आता है तो इसको अपनको हमेशा options के तुरू करना है अगर मुझे S के लिए S के लिए यह चारो options में starting वाला जो address है वो S के लिए बता रहा है चलिए चेक करते हैं 4,2, 4 और 2 पर S आ रहा है 1,1, 1 और 1 पर भी S आ रहा है 0,4, 0 और 4 पर भी S आ रहा है 3,0, 3 और 0 पर भी कोन आ रहा है S आ रहा है तो S का address तो सब में clear है T का address देखते है 0,3, 0 और 3 पर यहां पर तो कोन आ रहा है क्यों? यह eliminate हो गया 4,0, 4 और 0 पर कोन आ रहा T आ रहा है 3,2, 3 और यहां पर 2 पर कोन आ रहा है R आ रहा है आना क्या चीए? T T भी cancel out हो गया 2,1, 2 और 1 1 पर कोन आ रहा है? T आ रहा है इन दोनों में तो अपने बाद T का चल रहा है इन दोनों के according देखेंगे A का address देरेका 6,5 मुझे बताओ 6 और 5 में A आ रहा है यहां पर देरेका 7,7,7 और 7 में भी A आ रहा है यह भी clear हो गया R का देखते है 0,2 और 0,2 पर कोन दिखाई दे रहा है? T दिखाई दे रहा है इसका मतलब B option नहीं आएगा answer का जाएगा D option क्योंकि D option में 4,4 और 4 और 4 पर कोन आ रहा है? आ रहा है अगला question देखेगा Vend diagram का आ गया अडोस पडोस में 100 परिवारों में से 50 के पास रेडियो है 75 के पास TV है और 25 के पास विस्यार है केवल 10 परिवारों के पास सभी 3 चिजे है सभी विस्यार मालिकों के पास TV भी है यदि कुछ परिवारों के पास केवल रेडियो है तो कितनों के पास केवल टीवी है देखो इसको Vend diagram से समझते अपने पास है मुझे यह देर ज़रखा अपने पास में तीनों परिवारों के पास में 3 चीजे हैसे तो अपने पास में कुछ ना कुछ common आएगा सारे के सारे विश्यार किसके अंदर आएंगे? टीवी के अंदर तो ये वाला portion किसका हो गया? टीवी का और ये दे रहाient टोटल परिवार कितने है? सो परिवार है सो परिवार में से ये 10 तो सब के पास में है और रäडियो 50 के पास में उसके बाद में दे रखा 25 के पास विश्यार है अगर मुझे बताओ 25 के पास तो 10 का कॉंबिनेशन आ चुका है बच्चे वे कितने हैं? 15 तो यहां पर इन सब को जोड़ोगे तो अपने पास 100 का कॉंबिनेशन मिलेगा आगर रखा अपने बाद में यदि कुछ परिवारों के पास केवल रेडियो है यह दे रखा है केवल रेडियो किसके पास है? 40 के पास तो कितनों के पास केवल टीवी है? तो यह वाला पोर्शन आपको देखना है अब देखो मुझे बताओ यहां पर 65 65 में से आपको पता है इसमें से 10 को तो तीनों चीजे पसंद है केवल अपन को किसका बताना? टीवी का और 15 वाला जो है उसमें भी अपने बाद में टीवी के साथ में क्या रहा है? विस्यार भी आ रहा है तो यहां पर माइनस करोगे 65 माइनस 25 करोगे आंसर कितना आएगा? 40 तो ऐसा ओप्सन में है क्या? विमान पाइलेट आकास में वेंडाइगा मनाना है देखो फ्रेंड, नॉर्मल सा, सिंपल सा किशन है विमान जो है और पाइलेट है और आकास है उब्यसी बात है पाइलेट पाइलेट किसके दोरा यहां पर इंडिकेट के जाता है विमान के अंदर इसका मतलब पाइलेट किसके अंदर होगा? विमान जो है अरोप्लेट है वो कहाँ पर होता है आकास में होता है, इसका ही में होता है इसका मतलब ऐसा अपने पाद में वेंड आएगा मनना ची यह आगया पाइलेट यह आगया विमान और यह आगया आकास कौन सा उप्सन से? सी उप्सन अगला किशन आगया mathematical operation का यहाँ पर equation दे रखी 18 S, 36 R, 12 Q, 6 P और 7 और इसका आंसर बताना है minus है तो यहाँ पर रख दो minus R के लिए divide है तो यहाँ पर रख दीज़े divide वो इसके लिए multiplication है तो यहाँ पर का आएगा? multiplication देखो इसको solve करते है सबसे पहले divide 36 को अगर 12 से divide करोगे तो कितना आएगा? 3 3 को अगर 18 से multiply करोगे तो यह कितना आएगा? 54 यहाँ पर minus के 6 से और plus के 7 तो 54 प्लस 7 कितना हो गया? 61 और 61 में से 6 minus करोगे तो कितना answer आएगा? 55 और 55 के लिए कौन सा option से? C option से यह देखे गया friend image का आगया अगर यहाँ पर mirror की position देख रहे हो तो यह एक तरीके से कौन सा हो गया? water image हो गया जल पर्टी भी निकालना है और water image की जो definition होती है वो definition क्या बोलती है? किसी भी आकरती का top portion bottom में आ जाता है bottom portion top पे चला जाता है लेकिन left और right में कोई changing नहीं होता है चलो देखो अब यह अपने पास में कहाँ पर है? bottom पर है तो यह top पर चला जाएगा लेकिन left right changing होगा यह वाला portion यहीं आना चाहिए तो यहाँ पर अपना A option दिखाए देरा B में तो नहीं है C में उपड तो आगा लेकिन position भी change होगी यह भी नहीं हो सकता अब D में अपने पास में आएवा इसका मतलब AOD में अगर इसको देख रहा हूँ यह top portion है यह किदर आजाएगा ऐसा कैसा bottom पर आजाएगा position अपने पास में तो bottom इसमें है लेकिन इसमें देखो right में change होगी मैंने बता था left और right में changing नहीं होती तो answer क्या चला गया? A option अगला question अगला पर इसमें यह पर आजाएगी और यह पर इसमें इस तरीके से तो यह तो क्या होगी अपने पास में? अदे portion में हो गया अगर मुझे पूरा portion निकालना हो तो सेम ऐसा कैसा? इदर भी अपने बाद में ऐसा इदर भी ऐसा इदर भी ऐसा ऐसे और यहां पर इस तरीका तो ऐसी आकरती आपको दिखाए देगी अब अपने बादे ट्राइंगल भी है अपने बाद में इसको अगर में उपर की तरफ करूँगा तो एक तरीके से वोटरी मेंज हो जाएगा और ट्राइंगल ट्राइंगल की जो वोटरी मेंज होती हो इस तरीके से होगी अब इस पेपर को में अगर इदर फोल्ड करूँगा इधर अपने पास में इसको open करूँगा तो इसका क्या हो जाएगा mirror image निकाल ली है और इस triangle की mirror image ऐसी रहेगी और इस triangle की mirror image ऐसी रहेगी तो ऐसा options अगर मैं देखता हूँ देखो A वाला तो options eliminate होगा उपड जो 9 जो triangle है वो अपने पास में कैसारे के सारे same है यहाँ पर अपने पास में B answer हो सकता है C answer को अगर देखूँगा तो C answer भी हो सकता है लेकिन D answer नहीं होगा तो friend अपने पास में केवल और केवल B और C options बचाएं दो options eliminate हो चुके अगर B और C में देखूँगा तो यह वाला जो figure है यह वाला figure किसमें दिखाई दे रहा है यह C में दिखाई दे रहा है अगर मैं B में देखूँगा तो B में अपने पास में यह वाला middle में भी cutting कर रखी और middle में तो ऐसी कोई cutting है नहीं तो B वाला बेलिमनेट होगे, आंसर क्या जाएगा, C ओ तो किसी भी पेपर को फोल्ड करने से उसकी इमेज होती है अगर उसको वर्टिकली फोल्ड करते हो तो मिरर इमेज बनेगी अगर होरिजोंटली फोल्ड करोगे तो क्या बनती है? वर्टर इमेज बनती है, जहल पढ़ती है देखे फ्रिंड, अगला जो किशन है, वो क्यूबेंड है, इसका गहन और पासा का अगर किशन में देखता हूँ, तो ये बोला गया दी गए प्रसनाकरती को मोड़ने पर जो गहन बनेगा, उसे चुनिए फ्रिंड फोल्ड गणने पर कैसा दिखाई देगा, तो सबसे पर एसे वाले किशन में अब पोजिट सर्थेज बता कर लीजे, विप्रित फलक और विप्रित फलक की आती है, जो एकांतित पर विप्रित फलक कभी भी आपको एक पोजिशन से दिखाई नहीं देती है, और यह सारी की सरी एक ही पोजिशन है, और विप्रित फलक दिखाई नहीं देनी चाहिए, अगर अपने बाद ए ओप्सन में दे रहा हूं, यहां पर क्या है, ट्राइंगल के अपोजिट में त दिखाई दे रहे हैं, और विप्रित फलक कभी भी एक साथ दिखाई नहीं देती है, भी ओप्सन नहीं जाएगा, यह आपके पास में जो प्लस है, प्लस के अपोजिट में स्टार है, प्लस और स्टार, एक साथ कभी दिखाई देंगे, नहीं दिखाई देंगे, क्यों नह आपने पान देखिए, यह square है, square के अपोजिट में यह क्या आगया, dark circle यह भी दिखाई नहीं देगा, तो answer क्या चला गया, यह ओक्सन, अगला question है, तिलोक्स का question आगया, सभी मिर्च लेसून है, देखो इसको बनाता हूं, वेंड आगा, सारी कि सारी यह जो मिर्च है, वो क् लेसून, कुल लेसून, कुल नहीं है, वो कुछ लेसून है, कुछ लेसून प्याज है, सभी प्याज आलू है, तो सारे के सारे प्याज किसके अंदर आएंगे, आलू के अंदर, कोई भी आलू अद्रक नहीं है, इसका मतला आलू की मना कर रखे अद्रक से, अबिस्य बात है फ्रेंड जब आलू-द्रक नहीं है तो प्यारज आद्रक हो सकता है क्यों नहीं हो सकता क्यों Strateg क्योंफोई है सारा सारा प्यारज किसके अंदर आ रखाया अलू के अंदर first वाला दिसे का कुछ मिर्च अलू है मुझे बताओ मेच का अलू से को रिलेशन कोई मना भी नहीं कर रखा इसका अलू हो भी सकती है नहीं भी हो सकती तो ये वाला क्या हो जाएगा रो कोई भी प्याज अदरक नहीं है हाँ 100% करेक्ट है क्योंकि जब अलू अदरक नहीं बोक्स दे रखें, वेट के दे रखें, 10, 40, 50, 60, simple सा किशन है फ्रेंट, नेम लिखित में से बक्सों के किसी भी सेयोजन में कुल बजन किलोग्राम में नहीं हो सकता, कौन सा नहीं हो सकता और एक सेयोजन में एक बक्सा एक बार ही परियोग में लाए जा सकता है, जैसे आपक मुझे बता, 120 का कॉम्बिनेशन तो यहां से बन सकता है क्या, 80 और 40 से, 100 का कॉम्बिनेशन इन तीनों के कॉम्बिनेशन से 100 बनता है, 90 का कॉम्बिनेशन इनसे बनेगा, लेकिन 110 का कॉम्बिनेशन किसी भी एक एक के कॉम्बिनेशन में नहीं बनेगा, तो आंसर के और देखे आपका अंसर सही है या नहीं है उसके बाद में अगर आपके पाद में आंसर गलत निकलता है तो उसका solution देखे अपने पास में जो मैंने solution बता है उसका recording आपको कितना समझ मैं है तो friend इसी तरीके से इस channel को आप like करें, subscribe करें और आपको अपने पास में मैं ऐसे question बार बार आपको continue regular basis पर कराता रहूंगा जब तक आपका exam नहीं होता Okay, thank you झाल